तो अस्ट्वेंट क्वान्टाइजेशन आफ इनर्जी में क्या पढ़ाया गया है मैंने क्या लिखवाया था क्वान्टाइजेशन आफ इनर्जी के लिए कि एक लाइन आप लोग बोल सकते हैं नहीं चाज़अ प्रोटॉना चाज़अ फन्ट्वन खनाया फिनर्जी के लिए में वो तो क्वान्टाइशन स्काले था अपन्टाइजेसन आफ इनर्जी का मतलब था आप लोग नहीं लिखे हैं तो एक लाइन लिख सकते हैं The smallest quantity of energy The smallest quantity of energy That can be emitted or absorbed The smallest quantity of energy That can be emitted or absorbed In form of electromagnetic radiation In form of electromagnetic radiation Is called As quantum of light Is called as quantum of light Just लिखने के लिख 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 लिए फिर मैं समझाता हूं एक और point लिखेएगा एक बार और बोल दे The smallest quantity एक point concept है The quantum theory of light का मतलब क्या है यह actually quantum theory of light के अंदर मैं लिखवा रहा हूं एक और point लिखेगा is always an integral multiple of a smallest energy value is always an integral multiple of a smallest energy value called quantum of light called quantum of light के डिखेएट, को, on isतल समी हूं viktigt कि यहा कि बार घप सरी मातलब लीजचरा, our लोडान एकавाथ, แन का लिखेएब मतलब लिखेswिझ है कि आंदर ही, the light energy कमि ओफ रर लुटार, isAythakai montre木, कौन एक सहान कि और लिखेएज़ लिखेटे, अब देखिया student, दोनों point को हम लोग एक बार revision कर लेते हैं, आप लोग पढ़ लिए तो मैंने क्या लिखवाया, दोनों point देखिया माल लेते हैं कि यह एक light का source है, ठीक है बल्ब है, ठीक है everyone, यहां सही समझने, एकोशिस करते हैं, इस बल्ब पे rated है, जो लिखा हुआ है, वो है 100 बार्ट, and V equal to 220 बोल्ट, ठीक है student, तो actual में यह दोनों चीज एक साथ लिखा रहता है, यह दोनों चीज अगर एक साथ नहीं लिखा रहेगा, तो आप company कर सकते हैं, because आप देखते हैं, किसी टाइम पे ऐसा होता है, कि आपका बल्ब बहुत ज्यादा brightness देते रहता है, रोशनी देते रहता है, कभी बहुत दिम दिखता है, कम रोशनी देते रहता है, तो उसके लिए company को आप blame करने से पहले एक देख लिए है, कि company ने बोला था, कि 100 बाट का मतलब हुआ, बाट का मतलब क्या, जूल पर सेकेंड, इसका मतलब है कि 1 सेकेंड में 100 जूल बल्ब देगा, 1 सेकेंड में कितना जूल सप्लाई करेगा, 100 जूल, provided आप उसके इन दोनों टेर्मिनल के अगेंस्ट, 220 बोल्ट का potential difference create की जगत थाब, correct? उससे अगर कम करेंगे, तो यह कम भी दे सकता है, इसलिए जो रॉस्ति कभी-कभी हम बोलते हैं, बहुत आज हाई बोल्टेज है, ज्यादा ब्राइटनेस दिख रहा है, कभी लो बोल्टेज है, डिम बल्ब जल रहा है, इसका टेकनिकल मतलब यह हुआ, समझेंगे? एनिवे, तो अगर बल्ब कर बल्ब पे रेटेट है, हंडेड बार्ट और पोटेंशल डिफिरेंस टू टू टी भोल्ट और जितना चाहिए, पोटेंशल डिफिरेंस उतना कर हम लोग सप्लाई कर रहे हैं, तो इनर्जी कमिंग आउट, क्या होगा एवरीवन, एक सेकंड में कितना आएगा? क्या बोला गया है, कि किसी भी लाइट का सोर्स से जो इनर्जी आएगा, तो क्या हंडेड जूल का एक पैकेट आएगा? बत्व हंडेड जूल का एक पैकेट नहीं आएगा, करेक्ट? वह हंडेड जूल जो सबसिस छोटा उस वहां पे अब इसका मतलब से आप लाइट में यहां पे आप पार्टिकिल नेचर का बात कर रहे हैं, पार्टिकल का ही बात कर रहा हूं, फोटो एलेक्टिक एफेक्ट में हम लोग लाइट का डिवल करेक्टर होता है, तो पार्टिकिल नेचर को लेकर ही बात किया गया है, इसका मतलब है, कि यहां से जो हंडेड जूल मिलने के लिए इस बल्ब से बहुत छोटा छोटा पैके निकला है, करेक्ट, इस तरीके से हम लोग को इनर्जी मिल रहा है, तो जब भी पैकेट है, अगर यह लाइट का पैकेट है, छोटा छोटा पैकेट, तो पैकेट को आप ठ्रेक्शन में तो बोल नहीं सकते हैं, जब भी बोलेंगे इंटीग्रल बोलेंगे, ऐसा तो नहीं बोलेंगे एक 10.75 पैकेट, राइट, बोलना सही लेगा, इसका सकता है किए कि और सिक्या एक आया सिस्टेंगे अच सा पैकेट लुकित अचम्तर बोलेंगे के लाइट, आएट तो तो छोटा छोटा पैकेट है, इसे पैकेट आप भी तो यह स्मॉलेंगेश घाल् LeATHAN को यह स्मॉलेश्ट बैब्हु किसी भी आ जॉर्स दाउर्स से सबसे smallest packet of energy वही packet तोड़ दोड़ के मिला है यह बहलूड डिपेंड करता है इस source के frequency पर किस पर डिपेंड करता है आप पर डिपेंड करेगा यह आपके हाथ में नहीं कि वहां से तोटल इनरजी जो आएगा जो हंडेड जूल, दोसो जूल या थ्री हंडेड जूल, वह एक्ट्वल में स्मॉलेस्ट जो पैकेट ऑफ इनरजी का है, वह स्मॉलेस्ट पैकेट के फॉर्म में ही आते रहेगा, ऐसा भी नहीं हो कि दो पैकेट मिलकर बड़ा पैकेट एकेट ऑफ जूलेस्ट पैकेट आ फूइन आट टोल के डूलेस्ट ऑन फूलेस्ट पैकेट इनरजी काम हम अव debपे कर। अट प्रूल काटम उपाट, 1 endeavor वहां जूमाटब अफ वीट हैट वहां है? as one quanta of light, which is also known as one photon, correct? इसका मतलब एक नोटेट पॉइंट आ है, a smallest packet of energy coming out from any source is called what? बली तो, one quantum of light और ऑल्सो नोँ आज आज 1 photon, correct? ऑल्सो नोँ आजभाट ऐसे तो, यहां तका जाईए रहेंगा, आप लोगो को दिखाई पड़ रहा है अपरन का मताब एक का मताब एक को मैं किसी भी लाइट के सोर्स नहींड है आयेगा वो छोटा छोटा पैकेट बना कर आएगा अब इसका मतलब यह नहीं कि बेव नहीं रहेगा मतलब हम लोग लाइट का one of the aspect देख रहे हैं one of the character के बारे में बात कर रहे हैं तो लाइट का पार्टिकिल पैकेट के फॉर्म अगर बात करेंगे तो प्लाइंग के एक एक वहलो कमिंग आउट फ्म अनी सोर्स मतलब कोई किसी सोर्स से अनर्जी का बड़ा वहलो अगर हमको मिल रहा है तो पैकेट पैकेट के फॉर्म में मिल रहा है और कौन सा पैकेट एपैकेट का वहलो का जो इनर्जी वहलो रहेगा वह किस पर डिपेंड करेगा frequency of the source राइट मैं तो एजो उसमॉलेष पैकेट में दिखा रहा हूं किहां पैकेट के फॉर्म में आ रहा है ऐसे नहीं दिखा रहे हैं है according to Planck ऐसे होगा या ऐसे होगा कैसा डाग्राम सही रहेगा इनरजी इस बल्ब से निकलने का यह दिखा रहे मतलब बेव करेक्टर दिखा दिखा दिया राइट इसको अभी एक टाइम में मैं नहीं बोल रहा हूं एक टाइम में अब उसके लिए बहुत राचीज है बस अभी के लिए इसमें पार्टिकल करेक्टर भी रहता है देखते नहीं है इसमें रिफ्रेक्शन भी होता है और रिफ्लेक्शन भी होता है और डिफ्रेक्शन भी होता है अब डिफ्रेक्शन से क्या है छोटा सा बात मैं बता रहा हूं अब बिलकुल मतलब अगर लैप में पर काम नहीं करना चाहते तो ध्यान से देखिए अगर इसके लिए मालेते हैं कि कि संलाइट आ रहा है और आपका आसाम टाइप अगर छहत है तो उसमें चोटा सा अगर खुले दम बहुत चोटा सा बड़ा नहीं बहुत चोटा सा तो इसका जो लाइट यहां पर आएगा वो इतना फैल जाएगा तो इसका मतलब है कि जरूर लिए यहां पर लाइट यहां पर आया है यहां से जो लाइट इन कर रहा था वो थोड़ा बेंड हो गया नहीं इसलिए इन सब चीजों पर बाद में बात करेंगे दोनों नेचर होता है अब एक साथ एक साथ दोनों करेक्टर सो कर सकता है या डिपेंडिंग जहां पर जैसा रहेगा वहां पर ऐसा सो करेगा ठीक है इसलिए यह सब चर्चा का विसायबाद में अभी यह जानी के हो गया है quantum theory of light में हम लोग light का कौन सा character के बारे में बात कर रहे हैं यह ज्यादा important बात है quantum theory of light में हम लोग light के particle के बारे में और उसके according किसी भी source से energy अगर निकल रहा है out हो रहा है इने given interval of time तो energy का कोई भी बड़ा value actual में उसके छोटे-छोटे packet को मिला कर बना है राइट और सबसे छोटे packet का नाम क्या है sir photon राइट और according to plank energy energy one photon है photon से अब इतना आप लोग वाकिप हो गए तो energy of one photon यही तो प्रहाए थे directly proportional to what frequency किसका frequency जा source का correct the energy of one photon के लिए क्या लिखेंगे h new correct जहां पे h का value आप लोग जानते हैं और h क्या है इसका नाम क्या दिया है planks constant h का फेलू कितना था एवरिवर्वर्ण minus 34 joule second ठीक है ना चलीए यह दखिएर एवा जाक। आप्डीयर करेका यह क्या ना उलीए यहा दिक्यायगा आथि यहाहनल है दीएगा थेलिए gonna तो क्या यहां से frequency? अब अगर्दीन टो quantum theory of light, let us suppose total energy coming out of from any source, total energy coming out from any source is ET, तो यहां पर जो ET रहेगा, वो किसका collection रहेगा? Sir, it is the collection of packet of energy, और उस packet of energy का मतलब क्या? photon, तो जो total energy रहेगा, Sir, it is total energy, the collection of photons, right? कौन सा photon? those photons which are coming out from the source, right? इसका मतलब सोर्स से जो light आ रहा है, quantum theory of light में, वो packet के form में आ रहा है, photon के form में आ रहा है, particle के form में आ रहा है, is it right? तो photon को तो आप ऐसा तो नहीं बूल सकते नहीं, कि 10.6 photon, जब भी बूलिया का 10 photon, 12 photon, 20 photon, right? इसका मतलब total energy equal to number of photon, into energy of photon, कि ऐसा लिख सकते हैं? और इसी equation को बुला गया है, quantization of light, इसका मतलब, according to quantum theory of light, energy का कोई भी बड़ा value, किसी source से आ रहा है, तो उस source के सबसे छोटे value को, integral value से multiply करने के बाद मिलता है, तो quantization का मतलब ही यह था, कि कोई भी, if any quantity is quantized, तो उस quantity का बड़ा value, उस quantity के सबसे छोटी value को, integral value से multiply करने के बाद मिलता है, तो ऐसा जो जो प्रपर्टी सो करेगा, उन सारे को हम लोग बोलेंगे, कि that quantity is quantized, क्लियर है ना, तो क्या यहां से N नहीं निकाल सकते हैं, अगर ए दिया रहे रहे गा, ए दिया रहे रहे गा तो, चलिए यहां तक आई, हो गया है, चलिए, इसको आटा है, चलिए, आज प्रोलम नहीं रहते हैं स्ट्वेंट, नेक्स संडे को प्रोलम रहेंगे, आज थियोरी को ही में बढ़ाते रहूँगा, ताकि आप जी रोक्स करके रेडी रहें, या भी प्रोलम बना सकते हैं, कर दो दो करेंगे, एक और क्वाइं लिखे तो वन फोटोन अल्वेज गोलाइड विद वन फोटोन अल्वेज गोलाइड विद वन पार्टिकिल यह फोटोन का क्वालिटी है मतब कोई भी फोटोन अट टाइम कितना पार्टिकल से कॉलाइड करेगा वन फोटोन ऑल्वेज कॉलाइड विद वन जिससे कॉलाइड करेगा उसी को अपना इंटायर पैकेट ऑफ इनर्जी हैंड ओबर करेगा ठीक है जिससे क पॉलाइट करेगा उसको ही अपना इंटाइर पेकेट ऑफ इनर्जी हैंड ओबर करेगा ऐसा कोशन हम लोग बनाई थे क्या लेकिन फिर भी एक रेगुलर क्लास इसमें ले लेता हूं छिर ले लो लेगी बनाई ये 没事, अबर वगद दूए तर शेялग च्किन फिर में में Gएनों अपनाग तर दूए बनाईबर पॉद इसकेशबेट दीन हम इम apoy इसकेशबर, पहसा च्लिए कि अपनाग है अएट, इफ लेम्डा आफ लाइट इक्वल टू फूर हैंडेड नैनोमेटर अब यहां देखिए तो सबसे पहले इनर्जी ओफ फोटोन कितना निकाल लेंगा इस्टुएंट तो सबसे पहले इनर्जी ओफ फोटोन के लिए अभी तो आपने सिखाया था एच निव राइट एंड निव इक्वल टु क्या हम लोग एक फर्मुला ये भी तो जानते हैं शी लग जो लाइट का बात कर दिया तो लाइट है सब्सक्राइब करेंगे तो हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं एच सी वाई लैम्डा और स्टुएंट एच सी का वहलू में आपको स्कूल के कि एक्जाम के क्लास में बताया था दुबारा यहां पर टाइम बिस्ट हो जाएगा आप लोग को याद होगा सब लोग तो क्लास करते हैं तो क्या डारेक्ट इस भाई लोग को यहां पर इउस कर सकते हैं वन टू फो टू इवी एनम अट डिवाइड़ वाई लेंडा करेक्ट तो एच सी कब है अभी हां देखेगा इसका मतलब है कि इनर्जी ओफोटोन निकालने का मेरे पास दो फर्मूला है या तो इनर्जी ओफोटोन के लिए एच निव लिखेंगे और नहीं तो इनर्जी ओफोटोन के इनर्जी ओफोटोन जूल में ही चाहिए तो इस फर्मूला का काम करेंगे करेक्ट या यहां से भी अगर काम करते हैं और लेटर सपोज आपने एफ फर्मूला अपलाई कर दिया लैमडा दिया हुआ हुआ है तो लैमडा दिया हुआ रहेगा तो इनर्जी ओफोटोन divided by 400 nm, is it right, nm और nm cancel हो गया, तो बचा क्या, energy of photon के लिए क्या बचा है everyone, energy of photon के लिए 1, 2, 4, 2, divide बाज में कर लेंगे, ये भी, तो आपका जो photon का energy आया, वो किस में आया, सर, electron volt में, correct, और भाई, electron volt भी तो unit of energy है, ये भी क्या है, unit of energy है, और आपको बताया थी कि 1 electron volt equal to error जाना है, तो समय समझा भी दिया हूँ, 1.6 into 10 to the power कितना, minus 19 joule, तो अगर आपने answer lambda दिया हुआ था, nanometer में, आप fast होने के लिए answer electron volt में निकाल दिया, और option अगर joule में है, तो electron volt के बदले, joule यहाँ पर put कर देंगा, और calculate कर लेंगा, right, बस unit का नभर सन है, चलिए, यहाँ तक आगए, चलिए, अब इसको हटा रहा हूँ, यह मैं solve कर रहा था, लेकिन solve करने के time पर मैं थोड़ा सा आपको information दिया, कि energy of photon ऐसे भी निकाल सकते हैं, और ऐसे भी निकाल सकते हैं, और HC का value हम लोग, school का exam के लिए हम लोग पढ़ चुके थे, कि HC का value 1242EVNM होता है, is it right? बाकी student, बाकी लोग भी reply कीजिए, अगर नहीं करेंगे, तो फिर कैसे काम चलेगा? क्या लिख सकते हैं? तो आपको कितना टाइम में निकालने के लिए बोला गया है, total number of photons, one minute में ना, तो number of photons, number of photons, in one minute, equal to, क्या लिख सकते हैं, total energy in one minute, correct? are divided by energy of one photon, total energy in one minute का भालू कितना है, student? तो बल्ब का पावर कितना दिया गया है? what the power of the bulb? तो 60 बार्ट का मतलब है कि 60 Joule one second में, right? तो क्या one minute में 60 into 60 कर दे? अब आपको यहां पर समस्या क्या हो गया? समस्या हो गया कि सर जूल को second से हम लोग डिवाइड नहीं कर सकते हैं, जूल जूल से ही कटेगा, right? तो जूल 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 से कटेगा, तो पस यहां पर करना क्या है? इलेक्ट्रोन बोल्ट को जूल में कनवर्ट करना है? तो वन इलेक्ट्रोन बोल्ट के लिए निव एस्ट्वेंट जो बिल्कुल निव है, वो अभी के लिए यहां पर रट जाईए, बाद मैं स्कूल का एक्जाम के लिए मैं जो पढ़ाया हूं, वो प्लेलिस्ट फाइल सेयर कर दूँगा, मतबब अभी आपको इतना भी रटने से काम चल जाएगा कि यह ची का भैलू होता है 1242 EV NM, यह आप यह NM कहो होता है नैनोमीटर, और 1.6 x 10 to the power minus 19, यह जूल हो गया, मोल कॉंसेट मैं 2nd या 3rd September से दुबारा एक बर पढ़ाऊंगा, जो दोज हुआ इंट्रेस्टेड कि थोड़ा कहीं पर डाउट रहा गया है, वो उस क्लास में आ सकते हैं, एटलिस 6-7 क्लास में फर्स्ट 6 और 7 लेक्चर में पक्का पढ़ाऊंगा, ठीक है everyone, लेकिन उसके लिए आपको जब तक गवर्मेंट अलाउँ नहीं करता है, तब तो ऑनलाइन ही रहेगा ना, मतलब एक्च्वल में जो निव बच्चे हैं उनको बाकी चिस्तों समझ जाएंगे, बट मोल कॉंसेट में उनको थ्वा ज्यादा प्रोलम होगा, तो मुझे लगता है कि एक बार उनलों को दुबारा दिखा देना चाहिए, तो बिल्कुल जो निवली जॉइन एस्टुएंट है, उनके लिए है, अब एक जे, लेकिन ग्रूप में ही आईडी सेयर करूँगा, जो उनको दुवारा भी लगता है कि मुझे भी देखना चाहिए, वा जाईएगा, अपना चुप-चाप क्लास करते रहे हैं कि बिना हाना बोले हुए, राइट, लेकिन वो क्लास, मेक अप क्लास सुबह में रहेगा, तो वो थोड़ा सा आपको इस्कूल से, मैं एक्स्टा आपको तो टाइम देना पड़ेगा, एक और कोशन मनाईए, क्लास, सह स्सक्राण प्रणाब रहे हैं कि बिनाला हाcue हुए, ये एक पर रहे हैं कि अपना आपको दोड़ेगार मिला इसद्एगान हैं कि नहीं बिना पुःए, पर नहीं कि बिनाला है, वो बिनाल? अगन झाल चलिए इसको solve शिर्फ अंसर तक नहीं आना है calculation बाद में भी कर लेगा लेकिन एक तरीका systematic solve कीजिए तो कैसे solve कीजिएगा दो मिनिट के time देते हैं लिखा हुआ पता चल रहा है हाँ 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 यहाँ पे et equal to जो फर्मुला था total energy equal to n into energy of photon जहाँ पे यह था number of photons राइट यह क्या था number of photons है ठीक है तो देखे बल्म का power कितना है instrument तो टू मिनिट में एक्चुल में टू मिनिट में आना कितना चाहिए था रॉस्नी कितना इनर्जी कितना जूल तो टोटल इनर्जी एक्सपक्टेड एक मीटched कितना था इक्सपक्टे gg उस पर लिखा रहे ग़ाइग उत्स ओंडर्डड इंटू कितना त्वुएन्टव इन्टू शीक्सटी STO में टूटिसटी है आना चाहिए था expected था उससे कम आएगा राइट उससे ज्यादा तो बिल्कुल नहीं आएगा तो इसका मतलब है कि टोटल इनर्जी एक्सपरिमेंटली मुझे कितना मिला एक्सपरिमेंटली एक्सपरिमेंटल रहेगा 100 इन्टू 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 60 क्या 18 भाई 100 कर दें जितना इस पे रेटेड है उसका 80% ही मिलेगा इसका मतलब नंबर आफ नंबर आफ फोटोन्स के लिए इस कीज़ें इसको करेंगे और अच्वाइद करेंगे और टो इसके लिए टो इसके लिए सबसे पहले हम लोग इनरजी औरर्फोटोन कि निकल लेते हैं इनर्जी और फोटोन के क्लिए यहाँ पे एक फर्मूला आ एक फ्रमूला एक है कौन साहिज करेंare तो इनर्जी ऑफ फोटोन इक्वल टू हC वाई लेम्डा हC का भेलू तो अब आप लोग को मिम्राइज हो गया होगा 1,2,4,2,E,V, Nm और डिवाइड़ वाई 600 Nm Nm और Nm आपस में कैंसिल होगे राइट तो 1,2,4,2,R divided by 600 EV और अगर टीजर को बहुत इंप्रेज करना चाहते हैं तो यहां लिख सकते हैं यहां पे लास्ट में क्या from quantum theory of light N equal to total energy R divided by energy of photon तो टोटल इनर्जी आपके पास है कितना बोलिए भाई calculation एक ही बार कर लेंगे divided by 1,2,E है जूल में राइट इस बात का खियाल रखियेगा इस तरीके से बनाने का तरीका है तो अगर ऐसा question भी रहेगा कि कोई source दिया हुआ है जिसका पावर भी दिया हुआ है कि मुझत वहां से कितना इनर्जी टोटल इनर्जी आ रहा है कितना टाइम में और इस तरीके से लाइंगो यह किया रहेगा तो हम लोग इसके काम करेंगा यह इसका भी करेंगे इसका भी करें ठीक है है कि एक्सपेक्टेट का मतलब जो बल पर रिका रहेगा जो बल पर लिखा रहे हैं वहीं मेरा एक्सपेक्टे रहा है राइट कंपनी ने जो लिक के भेजा आप तो उसके सौचेंगे नेगए घर पर लाकर लगाए बहलु कुछ और मिल रहा है करेंट् इसका मतलब है फिर आपने कल्कुलेट किया नहीं यह जितना बात लिखा हुआ था उसके रेस्पेक्ट मुझे 100% आउटपुट नहीं मिल रहा है उसका 80% मिल रहा है तो रियलिटी तो आपका यही रहा नहीं तो आप यहां पर इस दर्स भाई मैंने जो यह बात बुला कि मेर है 80% efficiency मतलब जितना देना चाहिए उसका 80% ही मेरे पास इनर्जी आ रहा है तो जितना इनर्जी आएगा उत्रा उसमें उसी में तो फोटन आएगा कि ट्ववंटी पॉटे नहीं आ रहा है किसी बज़े से हो सकता है कि तो फैने लुकरोट नहीं कि बल्व का क्या हुआ मेरा लुकंड है कि मेरे पास इनर्जी आ डिलू क्या में रहेगा तो इसन पर काम करेंगे एक्सपेक्टेड यह था कि जो इसका पावर था बयाटे एक्स्पेमेंटल यह इसको कंसीडर की जगा मतब उतना रियलिटी है राइट कि ठेक है कि हो गया ना इसी तो संब़ते हैं यहां डिशुन लिखनिया कि किसी गाड़ी के लिखते हैं यॉन लिखते हैं बाइक बगरा केलिए युट यूबार एटी किलोमेटर राइट तो इटो जाके कंप्लेन नहीं कर सकते हैं आप वो थोड़े बोले थे के ट्रैपिक में फसे रहीगा तो वन लीटर में ठीक रूंट जाएगा या रास्ता थोड़ा गड़ा है उवर्खाबड़ है तो भाई उसन सब चियों को वो चेक किये थे कहां पर हाईवे पर जहां पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं था मैक्समाम कैपेबिलिटी राइट बट ग्राउंड पर उत्रे तो हम लोगों बहुत सरा फेस्ट करना पड़ रहा है हाँ पुरा कोईशन पढ़ ही तो क्या नाम है प्रिनागों गई पावर पावर कितना बल्ग का दिया हुआ था हंडेड बाट हंडेड बाट का मतलब बाट का मतलब क्या होता है जूल पर सेकेंड राइट कितना टाइम में कितना टाइम में टोटल फोटन चाहिए था कोशन में देखेंगों यास बल्ब से एक सेकेंड में हंड्रेड जूल निकाल रहा था राइट तो टोटल इनराजी तो ओन ट्वंटै सेकेंड का चाहिए ना क्योंकि मुझे 120 सेकेंड में मुझे टोटल फोटन काउंट करना था राइट नॉट इन वन सेकेंड चल एक और कोशन बनाईए Bond energy of Br2 Bond energy of Br2 is 194 kJ per mol The minimum wave number of photon required to break this bond चलिए यहां देख इस को मैं solve करता हूं यह मेरा problem है ठीक है Bond is just like a spring Bond is just like what? A spring तो actual में इसको अगर इस तरीके से भी मतलब ऐसा नहीं के आवर spring ही हो गया क्योंकि आपके class में कुछ बात बोलने से भी आप डरता हूं कि बोल दिया a spring तो sir a spring तो ऐसे नहीं था एक्चुल में कहने का sense है कि आप नेचुरल रवर देखें रवर बादने वाला रवर उसको जब तोड़ना स्टार्ट कीजेगा तो देखते हैं जितना length का है उससे ज्यादा खिचना पड़ेगा राइट वैसे ही अगर किसी भी दो atom के बीच में अगर bond बना हुआ है इस पो ऐसे oscillate करना पड़ेगा तो bond तोड़ने का one-up तरीका यह होता है कि इसको heat करें और heat करेंगे तो इन दोनों को energy मिलेगा और किसी भी particle को energy मिलता तो particle oscillate करना start होता है ठीक है आगे चलकर जैसे suppose किजे कोई solid substance है मल दे iron का rod उसको heat कर रहे हैं राइट देखते हैं एक time के बाद वो melt होकर liquid में आना start होता है अगर minutely observe कि जैगा तो actually initially क्या हुआ होगा जैसे ही heat करना start किये तो solid में रहते हुए भी उसका atom अंदर में vibrate करना start हो गया और उस iron rod के अंदर जितना भी atom एक दूसरे से जुड़ा हुआ था उसके बीच में dams यो रहकर एक दूसरे से जुड़ा हुआ solid है तो कोई ने कोई force of attraction रहा होगा राइट देखते हैं घर एपार्टमेंट बनाते तो एक इट को दूसरे इट पर डालते तो बीच में सीमेंट डालते हैं दोनों इट को बीच में force of attraction लगता है भाई एडहेंसी force करेक्ट तब तो जूड़ जाता है अब उसको तोड़ने के लिए आपको बर्क करना पड़ता है थोड़ा सा मारना पड़ेगा तब जाकर टूटेगा करेक्ट वैसे ही अगर यहां पर दो ब्रोमीन के बीच में बॉन्ड बना हुआ है तो इसको तोड़ने का वनब तरीका क इसको हीट करेंगे तो ब्रोमीन एटम क्या करेगा ऐसे ऐसे उसलेट करेगा राइट अर एक ऐसा टाइम है कि बॉन्ड लेंध से बहुत जादा हो गया मतलब बॉन्ड ब्रेक करे दिया बॉन्ड तूटने का तरीका यह है अब यहां पर कोश्चन जो बुला गया है उसमें कि बॉन्ड इनर्जी और बीर्टीफोर किलो जुल पर मॉल तब मिनमम वेन नमर थौटन रिकॉर्ट तो ब्रेक इस बॉन्ड इसका मतलब कोशन का जिन्हों ने भी कोश्चन को सेट किया है वह क्या कर रहा है वह सोच रहा है कि फोटन अगर आ कर जितना इसको तोडने के ल तेन जूल और आप तेन जूल ही सप्लाई किये तब सिंपली यह ब्रेक होके रह जाएगा राइट ब्रेक होके रेस्ट में है लेकिन आप 15 जूल दे दिये तो तो सर ब्रेक तो होगा ही साथ में जो 5 जूल बचेगा ओ दोनों आपस में इक्वल बाठ के काइनेटी के नजी में कनभर्ट हो जागा ब्रेक भी होगा और फिर मूब भी कर जागा करेक्ट इसका मतलब है कि यहां पर जो मेरे कोस्टन बोला गया है कि दा मिनमम बेब नंबर ओफ फोटोन इसका मतलब यहां पर देखिया और अभी जस्ट मैं बताया था इसी कोस्टन को दिमाग में रखते हुए मैं पहला लाइन यह लिख वाया हाला कि वहाज जगा पर भाली रहेगा वन फोटोन ओल्वेज कोलाइड विथ वन पार्टिकल करेक्ट तो बी या टू मॉलीकुल भी तो एक पार्टिकल ही है इसका मतलब है कि यहां से अगर फोटोन जाएगा और फोटोन जाकर इंटायर पैकेट ओफ इनर्जी इस बॉन्ड फे खर्ज कर देगा और इस फोटोन का इस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए मिनमम इनर्जी कितना चाहिए फोटोन को मिनमम जितना इसका बॉन्ड इनर्जी है इसका मतलब एक मिनट फिर से मैं समझा रहा हूं आपको मैंने टास्क दिया मान लेजिए कि इसका इन इसका बॉन्ड तोडने का जिसका फूल्पा में बॉन्ड डिसोसियेशन अर्जी दस जूल है आरे पता है कि हम मुझे जो टास्क दिया गया है उसमें इस क्वांटम फिर फ्लाइट में जहां पर कोशन सेट किया गया है उसमें वन फोटोन ऑल्वेश कोलाइट वित वन पार्टिकिल इसका मतलब है कि अगर आप से पुछा जाए कि इस बॉन्ड का वन अप दा इसने का तोड़ने के लिए किसी भी फोटोन के पास मिनमम इनर्जी क्या होना चाहिए तो जितना बॉन्ड डिसोसियस इनर्जी है टेन जूल यस इसका मतलब मिनमम इनर्जी मिनमम इनर्जी रिक्वाइट फोटोन इक्वाल टू बॉन्ड डिसोसियस इनर्जी इसका मतलब इस bond को तोड़ने के लिए energy of photon क्या लिख सकते हैं greater than equal to bond dissociation energy एक मिनाट रुकिए per molecule, per molecule क्यों बोले, because one photon collide with one molecule only, right? इसका मतलब photon का energy bond dissociation energy of BR2 per mole बोले या per molecule बोले, चलिए यहां तक लिखिये, solution यहां से start कर रहा हूँ, यहां तक समझ में आया, हाँ, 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 बोले, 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 भाई, molecule को ही देगा, लेकिन molecule bond कहीं पैसे दिखते थोड़े रहेगा, आप उसको देख पाएंगे, अनाई photon को, मतलब आपको समझाने के लिमने रिप्रजेंट किया, बट को करेगा molecule के साथ ही, बट molecule को भी अगर energy देगा, तो molecule में किसको energy मिलेगा, बट करेगा, इसे सोचिए, फिर किसी को अगर आपको समझाना होगा, आप calculate में teacher बन गया, तो चीजों को ऐसे ही समझाएंगे, कि BR2 के बीच में जो एक रस्ती था, स्टिंग था, एक bond था, उसको जाकर इसने energy देकर इसको break कर दिया, राइट? अजिए teacher किसी student को समझाना रहेगा, तो आप क्या चाहेंगे, simplest form में आप बात को करना चाहेंगे, राइट? अगर मैं अभी के time पर high level को बात कर दो, कि नहीं मैंने energy supply किया, देन ब्रोमीन एटम, उसलेट बीथ, एम, more than bond length का जो amplitude है, उससे ज्यादा amplitude से उसलेट कर रहा है, अब नया ने अटरम आना शुरू हो जाएगा, वह और आपको confuse कर देगा, जुकि जस्ट आपका process स्टार्ट हुआ है सिखने का, ठीक है? चलिए, तो bond dissociation energy कितना दिया है, ब्रोमीन का, पर molecule, तो वहाँ पर molecule चाहिए, वह है पर mole, आप देखी मैंने क्या लिखा है, पर molecule लिखा है, पर mole लिखा है, तो क्या यहां से पर molecule नहीं निकल जाएगा? कैसे, इस value को कितना से divide करेंगे तो पर molecule निकल जाएगा, यह value कितना का है, यह अने से, तो क्या बोल सकते हैं, 194 into 10 to the power 3, मैंने 10 to the power 3 क्यों किया, किलो के बदले, राइट, और divided by यह ने, यह value क्या मिल गया, यह है, जूल पर, bond dissociation energy per molecule, राइट, यह है, bond dissociation energy per molecule, calculation part आपके लिए है, ठीक है everyone? तो energy of photon, मतलब इस bond को तोड़ने के लिए, greater than or equal to what? bond dissociation energy per molecule, यहाँ पर mistake हो सकता था, कुछ student, direct 194 kilojoule ही put कर जाते हैं, यह भाई, combine दिया हो था, one mole का दिया हुआ था, मुझे चाहिए था, one molecule का, राइट, because one photon always collide with one particle, तो यह लेकिन question में क्या निकालने के दिया हुआ था? value find out क्या करना था, wave number राइट, minimum जैसे हैं बोल दिया गया, मतलब iniquility जान बुच के develop करना पड़ेगा, bond dissociation energy per molecule, तो one by lambda equal to लिख सकते हैं, bond dissociation energy per molecule, और divided by hc, और यही तो आपका wave number है, one by lambda, one by lambda आपका क्या है, wave number है, ठीक है, यहाँ तक आईए, अब यहाँ पर भी confusion होगा, कि sir, wave number, तो wave number का unit क्या था, wave number का unit, centimeter inverse भी हो सकता है, meter inverse भी हो सकता है, तो option में क्या दिया रहेगा, उसके according काम करेंगा, right? अगर option में meter inverse में दिया हुआ है, इसका मतलब सारा value को SI सिस्टम में लेंगे, जय है, तो रहे ड़ं, उसके ज़कर हो भी है, हम भी ख्याद़ подумả? ऑर रखेंपाने रहरे हो, आपरी को भी करेंगी हो क्यातingo किस्टम में लेख़ी जएा सया हो हमyse no को हॴशा है, ढुशा है, व Maintenant हुशा है, हC का भैलू 1242 EV ANM पर भाई उपर में है जूल राइट तो आपने तक यहाँ पर EV को जूल में कनवर्ट करना पड़ेगा 194 या या वह कोस्टन है जस्ट इस टाइप कोस्टन आ सकता है आपको assignment मिल सकता है या इंटर्स एक्जाम में कोस्टन में मिल सकता है इसलिए मैं कोस्टन को यहाँ पर ले रहा हूं 1242 अग कल्कुलेस्टन जहां पर रहेगा वहां पर आउज यादा कौन आपको patience रखना पड़ेगा देख तो सही है इभी यह मैंने किसके बदले यूश कर लिया पुलेसर इभी के बदले राइट यह किसके बदले यूश किया नैनोमेटर के बदले करेक्ट अब उससे फायदा क्या हुआ जूल से जूल कैंसिल हो गया तब बस एक छोटा सा कल्कुलेशन है इसको करेंगे तो अंसर आ जाएगा तेने कभल किता है कितना कल्कुलेट करके अंसर पर आकर बताजे तो कितना अंसर आता है एक वार क्रॉस चेक करने जाका तो इतना अंसर आता है मुटा मुटी हो गया ना चलिए कल्कुलेशन कर लेंगे एवरीवन और फोटोलेक्टिक इफट अब हापगा ती आड़ा थांस अवादी हाद होगा अवी हापगा थाहाद के लाद। अवी हाद प्राद अभ्रणिक इत्तवाद थालाद झाल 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 यहां भी मैं इलेक्ट्रोन दिखा रहा हूँ यह मेरा फ्री इलेक्ट्रोन है समझें स्ट्वेंट ब्रेक्ट्रोन किसको बोलते हैं? इलेक्ट्रोन को बोलते हैं? yes core electron नहीं balance electron रॉराइट diagram बना ले उसके बाद बात करना स्टार्ट करेंगा चलिए student पहले अप कहानी सुनिये Photo electric effect का देखे Photo electric effect में क्या होता है नामी है फोटो ऐलेक्ट्रिक इफेक को में डिवाइड तो फोट प्वॉट्टा हो गया फोटों इसकी अधिन फॉट्वन के बाजाज से उसकी इलिक्टरिसिटी मोटा म Kerryक्ट है वोको एक्चुल में फोटो इलेक्मकर में जेनरल होता क्या है कि कोई हम लोग यह GOODन पर बीम कमट में पृटो पुर्स जला रहे हैं िससे ही फोट उन जाएगा जाएगा यह बहूं remember आप फोटों जाएगा अब यह स्कूल के एजाम के लिए क्लास नहीं इसमें बहुत इलाव डेप्ट में जितना भी बात कर सकते हैं आपको कमिस्टी के पॉइंट हुई से वह यहां पर बात करूंगा तो एक्चल में यहां पर जितना भी फ्री एलेक्ट्रों है माल लेते हैं है सर मूवा तो कर रहा है फिरेगां यहां मतलब सर आथ हम लोगशें करके रखा आथ यह इसका मतलब सराय व्लोगा पूल करके रखा है औरट्रेक्शन के फोसी से रइए जिस दिन उतना मिल गया उसस दिन फ्रलाई कर जाएंगे क्रैक्ट् इसका मतलब जिस दिन उतना इनर्जी uh आपने किसी ने बते को निकसर अत्रा मिलेगा थो बचल कर जाएंगे एकचिलम जो अट्रैक्षन है उस अट्रैक्षन का बज़से मेरे औरत के बीच में एक इनर्जी है उस इनर्जी और आट्रैक्षन कर पर ब्रेक कर दें तो आउठ हो सकते हैं जिसको हम दो बोलते हैं escape velocity राइट वैसे ही यहां पर किसी भी मेटल के अंदर जो free electron है वो मेटल के निक्विरियस के साथ एक attraction के force से बंधा हुआ है वो चाकर भी मेटल के surface वे उपर नहीं आ रहा रहा राइट लेकिन अगर उस attraction को break तो उस attraction को break करने के लिए एक certain minimum amount of energy चाहिए एक certain minimum amount of energy required होता है और जो certain minimum amount of energy required रहता है minimum मतलब मतलब यह हुआ कि बस electron यहां से आकर surface पर बैठ जाए minimum को मतलब वही नहीं कि बस electron को आपको target दिया गया electron को बस surface पर आना है तो जो minimum amount of energy जो required है किसी भी अंदर के free electron को मतलब balance electron को metal के अंदर से surface तक लाने के लिए जितना minimum चाहिए उस requirement को बोलते है work function of the metal राइट माल लेते है कि minimum requirement it is very important to note that अगर minimum requirement है मेरा 10 joule और आप दे रहे है यहां पर क्या है 8 joule का photon भेज रहे है and you know that we know that one photon always collide with one particle right one photon always collide with one particle तो भाई one मान लेते हैं कि यहां पर इसका 10 joule का requirement है surface तक आने के लिए और आप 8 joule का photon भेज रहे हैं तो क्या यहां से आउट होगा क्यों नहीं आउट होगा कुछ आस्परिम सोचेंगे कि सर 8 joule और थोड़ा दिर और बेट करेगा तो 8 joule और दो photon लेगा राइट 16 joule हो जाएगा तो 16 joule होने में बेट करना पड़ेगा राइट 16 joule होने का मतलब क्या होना पड़ेगा वेट करना पड़ेगा अब फोटो इलेक्टिक एफेक्ट में एक्स्परिमेंटली यह देखा गया है कि लाइट का आना और इलेक्ट्रोन का एजेक्ट होना बोथ हार साइमल्टेनियस देर नो टाइम गैप बीटिविल इंसिदेंस ओफ लाइट एन एजेक्ट्रोन फोटो इलेक्ट्रोन इसका मतलब यह चांस आपका खतम है इसका मतलब है कि सर अगर 10 जूल का दस जूल एकर इस इलेक्ट्रोन को चाहिए सर्फिस तक आने के लिए तो इसका और यहां पर मैं फोटोन भीज रहा हूं आठ जूल का एक फोटोन का एट जूले बहुत बड़ा बहल बोल रहा हूं इतना तो होगा नहीं पर फिर भी आपको समझाने के लिए पॉइंट हो आप है मैं फोटोन के यह रहा हूं मैं एट इलेक्ट्रोन बयां फोटोन heett elektron का प्केट भीज रहा है जो प्रेक्ट वैज रहे हैं कि तो यहां पर ूली का अ लाकों बेख दीजिए मतलब एक इलेक्ट्रोन फोल्ट प्रोड्यूस करने वाला हजारों बल्व लगा दीजिए क्या यहां से याउट हो पाएगा तो सर मैंने रूम तो बहुत लाइट कर दिया है इंतेंसिटी लाइट का बहुत बढ़ा दिया मतलब बहुत ज्यादा photon भेज रहे हैं इसका मतलब क्या होगा आप light बहुत ज्यादा लगाए होंगे जो source 8 electron volt का है वो बहुत ज्यादा कर दिये बट फिर भी not a single photo electron eject तो यहां से हम लोग एक चीज़ और सीखे कि ejection of photo electron does not depend on intensity of light का मतलब इसी टाइब का photon प्रवाइड करने वाला बहुत सारा source जो बहुत ज्यादा light प्रोड्यूस कर रहा है इसका मतलब ejection of photo electron does not depend on what intensity of light उसको intensity of light से मतलब नहीं था उसको मतलब था कि बस photon का इनर्जी इसके जिसका जितना requirement है उससे match करना चाहिए अगर match नहीं करता है और उससे कम है तो उसका क्लोरो क्लोर फोटोन भेजिए not a single photo electron electron ejected from this metal is it right तो पहला objective बन गया सारा objective को लिखेंगे इसका मतलब है if energy of photo electron less than minimum energy required for ejection of electron then ejection of photo electron does not depend on intensity of light intensity of light पर उसका ejection depend नहीं करेगा is it right because किसी भी photo electron को eject होने के लिए बस उसको एक photon से ही तो collide करना है और जिस photon से collide करेगा उसका energy का value इसके minimum value से match करना चाहिए is it right पहला point इसका मतलब है कि ejection of photo electron दो option रहेगा पहला option देखिए objective कैसे अब हम लोग face करेंगे ejection of electron in photo electric effect from a given metal पहला option depends on energy of photon दूसरा intensity of light तिसरा बोथ d9 of this कौन सबसे correct है इसमें energy of photon not intensity of light correct okay अब यहां यहां देखेंगे अब लेटास सब्सक्राइब इसको चाहिए था मिनमम 10 electron volt मैंने प्रोवाइड किया 15 electron volt दिन 15 electron volt प्रोवाइड किये हैं तो it might be electron यहां से eject हो सकता है right might be keyboard उसको भी मैं बोलूँगा लेकिन अगर यहां पे तो आपने extra कितना प्रोवाइड कर दिया चाहिए तो था surface पे आने के लिए चाहिए था 10 बटा आपने दे दिया 15 है correct तो 5 का क्या होगा yes तो जो 5 जो रहेगा वो kinetic energy में convert हो जागा right इसका मतलब extra sorry extra energy जो बचा हुआ रह जाएगा वो actual में converted into kinetic energy अब इसी बात से related question सब कुछ को तोड़ तोड़ कप्राओंगा one by one बट यहां पर जो 5 electron volt बचा रह गया तब पुछेंगे कि मैं 15 electron volt का photon supply कर रहे हैं और electron को यह खोने के लिए 10 electron volt चाहिए इसका मतलब है कि sir यहां जो 5 extra जो मेरे पास बचा हुआ है और जो electron यहां से out हो रहा है उसके रास्ते में कोई hindrance हिंडर क्याट नहीं हुआ को hindrance नहीं है वो electron energy जो लेकर अगर आगे बढ़ा तो बीच में काइनेटर नर्जी का बहलू होगा बट इट माइट भी ऐसा हो सकता है कि फोटोन से कोलाइड करने के बाद एट भी तो पॉसलिटी है कि कोलाइड करने के बाद भी यायर यां पर इसके पास इसका मतलब क्या है कि जितना फोटोन ने इनर्जी दिया उसको लेकर अर motherf byte counун है वहां आablo होने का अके अद ही नहीं किया रुकावत नहीं मिला ह। उसके पास पांच रहेगा लेकिन राश्ते में रुकावत हो गया हुथ सब्सक्राइब सब्सक्राक्व मतलब क्या हुआ इसका मतलब हे रहुत कि सर इसको चाहिए था इलेक्ट्रोन को एक होने के लिए minimum 10 सब लोग मेरे बात को सुन पा रहे हैं कहानी ओके बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है इसका मतलब सर इसको चाहिए था इसको सब को अबजेक्टिव ओन बाई-बन बनाएंगे यहां पर इतना से ही आपका काम चल जागा एकली में जो एसाइनमेंट दिये है ना वहां से बनेगा तो एक्ट्वल में यहां चाहिए था इसको 10 एलेक्ट्रों वोल्ट मिनिमम अम्मान लिजे एस्ट्वेंट कि मैं 15 एलेक्ट्रों वोल्ट का फोटों सप्लाई कर रहे हैं अ और 1000 और सारे फोटों का इनर्जी क्या है 15 एलेक्ट्रों वोल्ट है बट 1000 से क्या 1000 एलेक्ट्रों एजेक्ट होगा नहीं होगा सर बजह पहला बजह तो यह है कि इस नौट कंपल्सरी की ओल फोटों से सारा फोटों ऐसा नहीं कंपल्सरी की गया और फ्री एलेक्ट्रों से ही क्लाइड करेगा कुछ फोटों तो कोर एलेक्ट्रों से भी तो क्लाइड कर सकता है इसका मतलब है कि यहां कुछ फोटॉन ऐसा भी तो हो सकता है कि आपने मेटल का सर्फेस पर डेस्ट रखा है अभी साफ नहीं किया इट नौट भेरी क्लीन सर्फेस तो डेस्ट पार्टिकल फोटोन के लिए अर्थ के जैसा दिखाई पड़ेगा राइट को अिधि क्यों फोट प्षोटों के अंदर और चला भी गया तो इस नौट कंपल सही कि आपर प्षोटों को लएड़ इस फ्री इलेक्ट्राइब और पाद तो यहां पर पॉंट आ गय है तो माल देखते हैं तो इस थाउजेंड में से 800 फोटोन से फ्री एलेक्रों के साथ कॉलाइड किया लेट असपोज 800 राइड उस 800 में भी पॉसलिटी हो गया कि हो सकता कि 800 को फोटोन से कॉलाइड करने के बाद बाहर आना चाहरा है बट उसमें आप आया सिर्फ 600 200 अंदर ही रह गया बजा हो सकता है कि अंदर में कोलाइड करते हो इसका इनर्जी बेस्ट हो गया हो करेक्ट इसका मतलब एक और पॉइंट कि जितना नंबर ओफ फोटोन जाएगा मैक्समम इलेक्रों उतना हो सकता है बट इन रियालिटी उससे बहुत कम आउट होता है अगर यहां प होगा और लेस दन वन थाउजन रहेगा पर सेकंड करेक्ट तो मान लेते हैं कि यहां पर यहां से मैं भेज रहा हूं वन थाउजन फोटोन सारा पॉइंट बना के लिख वाएंगे पर सेकेंड और इच फोटोन हैविंग इनर्जी फिटीन इलेक्रोंड वोल्ट और यहां फिर मिनमम इलेजी कितना चाहिए था है था तेन एलेक्रोण वोल्ट तो आपका तो एक्सपेक्टेशन क्या रहता वे we are very positive people कि 1000 फोटोन भेज रहे हैं तो 1000 इलेक्ट्रोन इजक्ट होना चाहिए बट 1000 से बहुत कम इजक्ट होगा बजह सर पहला पॉइंट तो बजह का यह है कि इस नौट कमपलसरी कि आल फोटोन कॉलाइड बित आल फ्री इलेक्ट्रोन पहला बजह राइट सेकन बजह क्या हो सकता है सर्थ माल लेते हैं कि 1000 में से एट हन्ड़ फोटोन फ्री इलेक्ट्रोन से कॉलाइड कर गए हैं इसें से इस्ट कमपलसरी सर्फिस तक आ पाएग हो सकता है कि वह अंदर में किसी और से कोलाइड करते हैं अपना इनर्जी वेस्ट कर दिया हो करेक्ट इसका मतलब इसका मतलब यह हुआ कि माल लेते हैं मोटा मोटे अब इसको लिख मतले जगापो समधा भी रहा हूं कि 800 फोटों और इस फोटों आर कैपेबल सारे फोटों के पास एक कैपेबिलिटी था फोटो इ इतना आउट हो रहा है रियलिटी में बजा क्या है तो दो लाइन तो आप बोली सकते हैं क्या बजा है करेक्ट दूसरा पॉइंट लेकिन अब आपको टास्क दिया गया कि इस 200 जो इलेक्टोन है इसी से तहुं लोग इलेक्रिसीटी क्रियेट करने वाले हैं जनरेट करने हैं तो कि चैप्टर का नाम ही है फोटो इलेक्टिक एफेक्ट फोटन से अलेक्रिसीटी राइट फोटोन आया और तो इक्ट्सितuben मेश्या को छाज को करना पड़ेगा तो चाज facult生 की से होगा इस एलेक्टोन से ठाज होगा अ कर आपको टास्क दिडिया गया कि नहीं से 200 एक्टॉन तो अब मैं इसको डबल कर देता हूं राइट अब प्रोबिलिटी का काम कर लेंगे तो डबल कर होंगे पहले एक बलम लगाए होते हैं लाइट सोर्स के लिए अब दो बल्ब लगा दिये रहा device हौट फोटोन तो किसी स्वल्स ना लगा रहा हो गए इसका मतलब लका दिया मतलब लाइट लाइट का ब्राइटनेस बढ़ा दिया मतलब इंटेंसीटी बढ़ा दिया इसका मतलब इंटेंसीटी बढ़ाने से आपका इंटेंसीटी को आपने डेवल कर दिया तो फोटो इलेक्ट्रोन जो एजेक्ट हो रहा था वो डेवल हो गया करेक्ट अब मेरे objective concert दीजिए, photoelectric effect में intensity of light, हम लोग क्या बोल सकते हैं, तो sir अभी तो आपने बोला था कि ejection of photo electron does not depend on intensity of light, अभी भी मैं अपने बात पे हूँ, intensity of light directly proportional to number of photon ejected per second, okay, but light eject, electron eject होगा यह नहीं, electron out होगा यह नहीं होगा, इसका मतभी intensity of light, क्या यह decide कर रहा है कि electron eject होगा यह नहीं होगा, यह number decide कर रहा है, लेकिन यह number कब, आप 2000 यहां देखिए, 2000 photon पर सेकेंड भेजते रहते हैं, और सारे photon का energy rate electron भोल्ट रहता, क्या यह यह भी electron eject होता, इसका मतलब intensity of light से control हागा number of electron per second, but electron eject होगा यह नहीं होगा, यह क्या intensity of light के हाथ में था, या energy of photon के हाथ में था, इसका मतलब है कि intensity of light directly proportional to number of, इसको एक भी point भी नहीं लिखना है, number of photon per second, but यह बात कब तक, it is valid only when energy of photon greater than equal to minimum energy required, correct, यह equation आपका तभी काम करेगा, जब electron eject होना start हो जाएगा, electron eject ही नहीं हो पा रहा है, और आप intensity बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, कोई फाइदा होगा, इसका मतलब है कि यह तब हम लोग के लिए काम में करेगा equation, जब हम लोग sure हो गए, कि नहीं, अब मेरा electron eject होना शुरू हो गया, जब electron eject होना शुरू हो गया, इसका मतलब है, कि जो photon हम लोग supply कर रहे हैं, उसका value, इसका minimum requirement का बराबर या उससे बढ़ा है, तब intensity of light का रोल क्या रहेगा, number of electron per second एक control करेगा, ठीक है, यास, मैं कुछ भी अभी लिखवाया नहीं, मैं सब कुछ अभी समझा रहा हूँ, हाँ, बोलिये, बोलिये तो, बोलिये, हाँ, देखे, यहाँ पर जो भी मैं बात बोल रहा हूँ, और कुछ न कुछ experimental बेसिस पर बोल रहा हूँ, ठीक है, इसका मतलब यह प्रोपर आइंस्टाइन के एक क्वेस्टन में आया होगा, डेबल, मैंने आपको बोला नहीं, बट आइंस्टाइन के एक क्वेस्टन में इस फाउंड एट इसी गले उनको नोबेल प्राइज भी मिला है, उन्होंने बहुत सा एक्सपरिमेंट किया था, यह भी नहीं आपको पढ़ना है, आपको फिजिक्स में अम्मी लगा ठीक है, उन्होंने अब्जर्व किया था कि जो सर्कीट बनाया थे फोटो इलेक्टिक इफेक्ट में तो इंटेंसिटी डाइरेक्ली प्रपोस्टन का ग्राफ हाया था, ठीक है, अगर किसी खास इंटेंसिटी के लिए करेंट का वैलो अगर तू एंपिर था उन्होंने डैबल कर दिया तो करेंट का वैलो वो फो मो हो गया गए होगा, और करेंट इसको हो रहा था, इलेक्ट्रोन का बैस तो समझ गए है? तो जिसको जिस बात के लिए इतना बड़ा प्राइज मिला हुआ है तो उन्हीं के बात को मैं यहां पर रख रहा हूँ है अब हम लोग अभी तो उतना नहीं है लेवल है कि उनके बात को भी यहां पर आपके कट कर दें समझते हैं बल्डवाइस हो जाओंगा कि इसले एक्ट्रौ में यही देखा गया है तो यह मेरे दिमाग में ए चल रहा है उसी को मैं तोड़कर इलक्त्रों के टर्म में समझा रहा हूँ ठीक है इसका मतनी इंटेंसिटि ऑफ लाइट क्या केंट्रोल कर रहा है और जो किसी भी metal के लिए minimum requirement है, उसी को next class में आगे चलकर बोलूगा work function of the metal, क्या बोलने बाले है, work function of the metal, correct ना, इसका मतलब intensity of light का भी रोल आपको समझ में आ गया, कि light ज्यादा, number of photon ज्यादा भेजेंगे, कम भेजेंगे, तो उससे क्या control होगा, उससे control होगा number of electron per second, yes, चलिए, यहाँ पर heading मनाईए, यहाँ यहाँ यह सारा story आप लोगों को समझ में आ गया है, everyone, बिल्कुल खत्म हो जाएगा, लेकिन खत्म होने नहीं देंगे, यह निहार का question है, yes, यह बाकी लोग बिल्कुल ड्रो मत कीजेगा, नेक्स क्लास में बढ़िया से ड्रो करेंगा, ठीक है, कुछ मत्र हेडिंग देजे, अभी एक question का मुझे answer देने देगे, बाद में हेडिंग देंगे, बस आप इतना ही बताए, कि कोई भी negative charge particle, moving by itself, from where to where, lower potential to higher potential, is it right? इतना तो help कर सकते हैं, तो चलिए, माल लेते हैं कि यह मेरा metal है, यह मेरा metal है, ठीक है, और यहाँ पर, अभी लिखना नहीं है, इनके question का अंसर दे रहा हूँ, यहाँ पर photon आया, correct? यहाँ पर, I electron eject हुआ, और जान बुझके, मैं जहाँ से फोटो, electron eject हुआ है, photo electron, उसको मैं negative potential बना दिया, lower potential, आइसको higher potential, battery कमा दिया हम से, ठीक है, अब यहाँ पर रुकेगा, यहाँ से यहाँ तक आजाएगा, yes, और यह electron बापस फिर यहाँ से होते हुए, बापस यहाँ पर ही आ जाएगा, समझे नहीं है, इस कर्म तो जितना electron यहाँ से निकलेगा, बापस यह ऐसे जाते रहेगा, otherwise, sir, अगर ऐसा नहीं होगा तो, ऐसा नहीं होगा, तो क्या होगा, अगर ऐसा नहीं किजेगा, तो किसी मेटल में electron यहाँ पर eject होगा, और यहाँ पर ही रुका रहेगा, correct? तो नहीं लेता है कि यहाँ पर negative create करते हैं बाहर से, अब जो electron eject होगा, उसको eject होने ही नहीं नहीं देगा, कुछ नहीं कुछ तो काम करना पड़ेगा, उतना depth में आपको नहीं भी जानना है, आपको तो NCRT में में देखा हूँ, एक paragraph तो हैं ही, NCRT का theory देखें हैं, फोटे electric fred का, शुरू होतार खतम हो गया है, एक paragraph, right? चलिए, तो यहां देखेंगा, इसका मतलब इलेक्ट्रोन यहां से, इंडियन या ब्रिटिस कन्वेंशन तो जानते हैं, कि electron movement के ultradirection में current, अगर इलेक्ट्रोन ऐसे जा रहा है, तो current condition किसर मानते हैं, ultradirection में, right? तो current, current का flow ऐसे होगा, और एक current के लिए कौन responsible रहा, यह electron, correct? यह कौन सा electron है, photon के बज़े से आया हूँ electron, तो यह current क्या बोलेंगे, photoelectric current, right? अब आपके दिमाग में रहेगा, सर, जो electron यहां पर जैसे तैसे eject हुआ, जिसका बिल्कुल speed 0 है, right? लाचार electron, जैसे तैसे पहुँच गया, तब भी घबराने के बात नहीं है, इसी दिन के दो सिखाये थे आपको, इनी चार्ज पार्टिकिल, मुविंग फ्रॉम, एनी निगेटिव चार्ज पार्टिकल, मुविंग बाइट सेल्फ, इसेल्फ का मतलब इसको बस कोई भी निगेटिव चार्ज पार्टिकल को, अगर निगेटिव प्लेट पर रिलीज भी करते हैं, मतलब रेस्ट में भी है, यहां पर रुके का या खुद से यहां से हाँ जाएगा, इसका मतलब यहां पर अगर इस तरीके का सेट अप रेडी कर देगा, तो जीरो स्पीड बलाव यहां पर रुके का या सारा का सारा चला जाएगा, इसके वजह से करेंट रहेगा उसको क्या कि यह बो लेंगे, फोटोओट इलेक्टिक करेंट, अब देखिए, अब आपनोशोन से फोटोण को ममें लाद दे जांब ह esos लेटोर हो रहा थां, बम्बारडिंग औफोटन से चोचोट वाइनियस कैनों भागर डाव से आप और यह ने इन वोड़ जाettsान कि है तो आप क्या करेंगे है फोटोन टावल बेजेंगा डावल भेजने के लिए प्ली ंद्हों से जढ़ रहे। मतलब उसका ब्राइटनेस जबल ज्यादा कर देंगे मतलब एक बल लगा वा तो दो लगा देंगे राइट तो करेंट आयजकर पर ट्वाई हो जाएगा राइट तो मतलब ओ जो बात सिखा रहे थे तो अब समझ में आ गया निहार कि पर नहीं को बचा हो रहेगा मेंटेन रहेगा अब फिर आप यहां पर अपना बल लगा लीजे घर में इसी का तो यूज करना था फैन लगा लेजे करेक्ट बीच मे यास यास बीच में मिटर यही तो है सोलर स्कुलर समाई इसी पर काम हो रहा है समिंपौर्टेंट पॉन्ट बना लिये अब यहां से प्रख़ान है अब पिछले क्लास तक क्या करना जैना है आपको जो बोर, मोडल, और फोटो, एलेक्टिक, रिखेक का दोनों का क्लास एसाइन्मेंट परिंटाउट करके रधी रहना है कि आज तो अधितना है किवे टार स्थ रॉडर्न का मफका द्यूटी नहीं है उसको ट्राइ कि लगता है कि ये कोशन आपसे युज रिदम बन जाना चाहिए बच्चा टाइप है तो छोड़ देंगे कि आप देख लिजे घाउसको ठीक है कि आधि किसी को क्लास मिस्त नहीं करना है नहीं आपको समझ में नहीं आएगा नेक्स क्लास बिल्कुल मिस्त कीज़ेगा कि अजरे लूदा मिस्त कीज़े धूगा है नहीं आएगा लुट अजरा रिखा लूगा है नहीं कोगगा है रिखते लूगाँ कि अजते हैं आएगा है बिल्कुल मिस्त को कि अबहा है